जो प्रविए अर्फाइन गई एंड वलकॉम तो दे पिलर्स एंड्रलाइज प्लाटफर्म जहां पे कि जितने भी अंडर ग्राजुएट एंड पोस्ट ग्राजुएट स्टुडेंट हैं सबको यार मतलब वलकॉम है और यहां पे आपको डेफिनेटली जितने भी फिजिक स्टुडेंट हो डिफ डेफिनेटली आपको मतलब होने वाल है वो चाहें आपको कॉम्पिटेटीव एक्जाम हो या फिर आपका यू नो एकाड़मिक्स हो आपको कोई कॉइप समझ में नह से नहीं हुआ है मैं नहीं देखा यहां पे एक गैदर ऐसक्यलीटी है जो कि हर एक पेपर को मतलब मतलब हो जो आपको को में में अभी चल रहा है मेरा नोर्थ ओरिसा उनिवर्शु पे और मेरा अंडर्गाजवाट मैं संभलतपूर उनिवर्सिटी से जो है ।ो मैं आपक आपको पढ़ने वाला हूं quantum mechanics और आप जो books follow कर सकते हो, that is objectively follow कर सकते हो, या फिर आप follow कर सकते हो M10PK जना, ठीक है न, तो जो आपको easy लगे, जिसको आपको पढ़के समझ में आए, वो आपको follow कर सकते हो, ठीक है, concept वो ही रहेगा, आप book भी पढ़ोगे, तो आपको समझने म मुझे पता है, most of the student क्या करते हैं, जब वो book पढ़ते हैं, even मैं जब student, मतलब अभी भी student हो, बट अभी जो चीजे हैं, वो easier हो गया है, ठीक है न, आप, मतलब student life में क्या होता है, आपको book पढ़ने का मन नहीं करता है, आप notes को ज़्यादा follow करते हो, लेकिन यार, एक चीज से पढ़के आपको दे रहा है, तो उससे क्या होता है, उसका quality थोड़ा, you know, क्या बोलें उसको, ठीक है, वो anyhow, आप अगर direct source से लोगे, ठीक है, पहली बात जो है, ये habit आपको डालना पढ़ेगा, book का habit जब डालोगे, तब पता चलेगा, कि book पढ़ना क्या होता है, ठीक है and it will be a habit, a study जो है, वो एक habit हो जाएगा, और book पढ़ने भी मजा आपको, तो quantum mechanics, quantum mechanics की बात करें, quantum mechanics is all about what, probability, okay, uncertainty बोल सकते हो, and the rules for calculating this, uncertainty is completely known, okay, and there is nothing like uncertainty for calculating the rules, okay, and in quantum mechanics, generally, we, you know, take the frame, all the framework, you can say that, or in physics, generally, आप बोल सकते हो, कि जो framework होता है, वो mathematics होता है, in its, what, elementary form, ठीक है, and it is even more elementary than the Hamilton's mechanics, बोल सकते हो, ठीक है, Hamilton mechanics जो होता है, उससे भी ये ज्यादा, क्या होता है, elementary form में होता है, ठीक है, और, देखो, classical को को क्या है, support करने के लिए, बहुत सरे बहुत सरे ले सकते हो, इसे बहुत सारे concepts है, but in quantum mechanics, ठीक है, that is replaced by what, that is replaced by a linear kind of structure, वो चीज़ जो है, यहाँ पे, एक linear kind of structure के बारे में, मतरब, linear kind of structure में क्या होता है, वो replaced हो जाता है, और वो क्या होता है, linear kind of structure means I am talking about the state, समझ में आ रहा है, तो जितने भी चीज़े हैं, इनके बारे में हम हमारे lecture में discuss करेंगे, और यहां पर पस मैं थोड़ा सा एक हिंट देते था हूं, quantum mechanics से बारे में थोड़ा सा बता दिया बस, और I am not talking about that the initial how quantum mechanics is introduced to the physics, okay, and why classical mechanics failed, in this kind of things you already, you know, पढ़ चुके हो आप, in your undergraduate level, और आपको इसी channel पे the pillars बहुत सारे lectures मिले जाएंगे, तो तो हम यार, PG post graduate level के physics को जो है quantum mechanics पढ़ेंगे, तो यहां पे जो है, मैं start करूँगा, vector space से, तो मेरा first lecture जो है, वो होगा, vector space से start होगा, और अगर आप, you know, आपको कुछ भी, मतलब सिलावस चाहिए, मैं next video, जब मेरा first lecture जब आएगा, तो उसमें मैं अपना थोड़ा सिलावस से discuss कर दूना, और comment में मुझे ज़रूर बताना कि सिलावस क्या आपको next video में मैं पिखा दूँ, या फिर, यार, जो भी post graduate में, जिसका भी जो university में, ठीक है, है, आप वही चीज़े ही होंगी, बस थोड़ा disorder होके होगा, या फिर, वही चीज़े ही होंगी, probably, तो यार, बस यही, तो next lecture जल्दी आएगा, तो तब तक के लिए बाए, और चैनल को like, share and subscribe कर देना, क्योंकि इसमें आपको पूरा content भर के मिलेगा, about quantum mechanics, मेरे तरफ से तो पूरा सब कुछ, you know, इसका जो lecture series हो स्टार्ट हो जाएगा, तो चलो यार, मिलते हैं मेरे next video पर, तब तक के bye